सवी पर फिर लगने वाला है एक बड़ा और घटिया इल्जाम वैल आपको बताते हैं कि स्टार प्लस के सीरियल गुमे किसी के प्यार में के आने वाले ट्राक में आप देखेंगे किस तरीके से सवी पर एक इल्जाम लगने वाला है जिसके बाद सवी जो है वो बहुत ही परिशान होने वाली है साथी शान ही नहीं बलकि इस बार यश्वंत सुरेखा सबके सब उस पर भड़कने वाले हैं चलिए बताते हैं कि आखिर इसके पीछे की वजह क्या है जैसे कि आप देख सकते हैं कि प्रोमो सामने आया है और प्रोमो जो है वो काफी धमाकेदार है सब के सब सवी पर चला रहे हैं और यश्वंत कहता हूँ नजरा रहे है कि ये घटिया सोच तेरे दिमाग में आई तो आई कहां से जिसके बाद सबी खुद को सही साबित कर रही है लेकिन कोई भी उसका सपोर्ट नहीं कर रहा है वहीं सुरेखा जो है वो अलगी उस पर भड़कती हुने जरारी है ये सब क्यों हुआ है चलिए आपको डिटेल में बता देते हैं आज हुआ ये कि सबी जो है वो अनवी को लेकर सब के सामने बहुत सी बातें बोल देती है वो अनवी के लिए कहती है कि इसे डॉक्टर की जरुरत है ताकि वो इसको समझ सके लेकिन वहां को ये बात समझने को तयारी नहीं अन्वी की हारत तो आपने देखी है किस तरह से वो मामा जी से डरती है और मामा जी का खौफ उसे इतना है कि वो किसी को भी सच नहीं बता पाती है इतना ही नहीं उसने तो इशान को भी सच नहीं बताया कि उसके साथ क्या गलत चीजें हो रही है लेकिन आप तो जानते हैं कि सवी को अच्छे से पता है कि मामा जी जो है वो कितने घटिया इंसान है अब मामा जी की डर की वज़े से अन्वी तो चुप है लेकिन सवी यहाँ पर जो है भई सब को बोलती है कि आप लोग एक काम करिया आपको मेरी बातों पर भरोसा नहीं है यानि कि अभी सवी ने किसी को मामा जी की सचाई नहीं बताई क्योंकि सवी अच्छे से ये बात जान करते हैं ऐसे में कोई सवी पर ट्रस्ट नहीं करेगा इसलिए सवी ने अन्वी के लिए कहा कि हमें अन्वी को डॉक्टर से दिखाना चाहिए बस इसी बात पर सब के सब भड़क गए हैं और यश्वन्त जो है वो कहता है कि तुम्हें क्या लगता है कि वो लड़की पागल है इस पर सवी कहती है कि नहीं मैं यह नहीं बोल रही कि अन्वी पागर है लेकिन एक बार हम डॉक्टर को डिखाएंगे तो शायर अन्वी जो है पता चल पाए किस मुसीबत में है वहीं पर आप देख सकते हैं कि इशान जो है समझाने की कोशिश करता है कि नहीं सवी से पर रीवा को कंडेक्ट कर दिया क्योंकि आप जानते हैं कि मेडिकल का हेड बनाया घया और तुरेखा जो है यह चीज़ें रीवा से इसलिए कनेक्ट कर रही है अब काफी सारी चीजें होने बताईए और से तरह की अपडेट के लिए जल्दी से हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इससे वीडियो को हमारे फेस्बूक पेज पर देख रहे हैं तो इसे भी जल्दी से फॉलो करें